तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके BSc first year first semester zoology के यूनिट 5 से जुड़ा हुआ एक most important topic sex determination. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Sex Determination क्या होता है, Sex Determination कितने टाइप्स के होते हैं और सभी टाइप्स के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। तो वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं what is sex determination. Sex determination is most plant and animals is concerned with the study of factor which are responsible for making an individual male, female और हर्माफ्रोडाइट। यानी कि कौन-कौन से फैक्टर जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि आने वाला प्लांट या एनिमल मेल होगा या फीमेल होगा या फिर दोनों होगा, यानी कि हर्माफ्रोडाइट होगा। तो इन सभी फैक्टर का स्टडी करना ही कहलाता है sex determination. It is a biological system that determine the development of sexual character in an organism. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो Sex Determination है यह एक बायोलॉजिकल सिस्टम है जो कि डिटरमाइन करता है कि हमारे में कौन से सेक्सुअल कैरेक्टर प्रोड्यूस होंगे, वो कैरेक्टर मेल होगा, फीमेल होगा या फिर दोनों होगा। तो आपने कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा कि मेल के लिए ये सिंबल यूज़ होता है और फीमेल के लिए ये वाला सिंबल यूज़ होता है। अब यदि देखा जाए कि मेल और फीमेल अगर एक ही ऑर्गेनिज्म में होते हैं तो उन्हें हम बोलते हैं मोनोसियस। फॉर एग्जांपल हम यदि बात करें अर्थवॉर्म, टेपवॉर्म, तो इन सभी में आप देखेंगे कि मेल और फीमेल एक ही में पाए जाते हैं। और यदि मेल और फीमेल अलग-अलग ऑर्गेनिज्म पे होते हैं तो उसे हम बोलते हैं डायोसियस। जैसे कि अगर हम बात करें मानव की, तो मानव क्या है, डायोसियस है, क्योंकि इनमें आप देख सकते हैं कि जो मेल होता है वो गैमेट प्रोड्यूस करता है स्पर्म, और जो फीमेल होती है वो गैमेट प्रोड्यूस करती है एग। तो जो डायोसियस ऑर्गेनिज्म है ये भी दो तरह के हो सकते हैं। अगर हम उनको सेक्सुअली देखें तो मोनोमार्फिक और डाइमार्फिक हो सकते हैं। तो मोनोमार्फिक में क्या होगा कि वो एक ही जैसे दिखेंगे, चाहे उसमें मेल हो फीमेल हो, वो दोनों एक ही जैसे दिखेंगे। और जो डाइमार्फिक होंगे उसमें मेल और फीमेल आपको अलग-अलग दिखाई देंगे। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं किन मैकेनिज्म के थ्रू हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के सेक्स को डिटरमाइन कर सकते हैं। तो इसके लिए कुल 4 मेथड है। फर्स्ट है genetically controlled sex determination, second है metabolically controlled sex determination, third है हार्मोनली कंट्रोल्ड Sex Determination और लास्ट है इन्वायरमेंटली कंट्रोल्ड Sex Determination. तो आइए वन बाय वन सभी के बारे में हम डिटेल से जानें। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं genetically controlled sex determination mechanism की।
It is the chain of developmental process by which the genetically determined sex become translated into characteristic structure, function and behaviour pattern. तो जो जेनेटिकली कंट्रोल Sex Determination होता है वो एक सीरीज़ में यानी कि एक चेन में डेवलप होता है और पीढ़ी दर पीढ़ी एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जाता है। और इसमें जो सेक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है, यानी कि हमें कब पता चलेगा कि मेल और फीमेल होगा, ये पता चलता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय, यानी कि इनमें जो सेक्स का डिटर्मिनेशन है वह एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के समय ही पता चलता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जेनेटिकली कंट्रोल Sex Determination कितने टाइप्स के होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह फोर टाइप का होता है। फर्स्ट है सेक्स क्रोमोसोम मैकेनिज्म, या फिर हम कह सकते हैं हेट्रोगैमिएसिस। सेकंड है जीनिक बैलेंस मैकेनिज्म। थर्ड है मेल हैप्लॉइडी O R R haplodiploidy mechanism, और लास्ट है single gene control of sex determination. तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्स क्रोमोसोम मैकेनिज्म, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन में ये पूछा जाता है। तो इम्पॉर्टेंट सभी हैं और सभी से आपके क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो हम सभी टाइप को डिटेल से पढ़ेंगे और विथ एग्जाम्पल पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्स क्रोमोसोम मैकेनिज्म की या फिर हेट्रोगैमिएसिस की। In general sex of an organism is decided by chromosome. तो जनरली देखा जाए तो किसी भी जीव का जो लिंग है यानी कि सेक्स है वह उसके क्रोमोसोम से डिसाइड होता है। लेकिन कुछ जीवों में ये देखा गया है कि उनमें जो सेक्स का डिसीजन होता है वो इन्वायरमेंटली या फिर हार्मोन के थ्रू इंड्यूस होता है, प्रेरित होता है, जिसके कारण उनके जो सेक्स होते हैं वो चेंज होते हैं। तो आने वाले दिनों में हम इन टॉपिक पर भी डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल अभी हम बात करेंगे क्रोमोसोमल Sex Determination की। Henking found in some insect two type of sperm. Some sperm show an element and other is lacking that elements. तो सबसे पहले हेंकिंग ने देखा था कि कुछ जो इंसेक्ट है यानी कि कुछ कीट जो है वो दो तरह के स्पर्म प्रोड्यूस करते हैं। कुछ स्पर्म में आपको सेक्सुअल एलिमेंट्स दिखाई देते हैं, कुछ में ये सेक्सुअल एलिमेंट्स नहीं होते। तो सबसे पहले एन स्टेवन और उनके सहायक यानी कि को वर्कर ने देखा कि दो तरह के क्रोमोसोम होते हैं, पहला है ऑटोसोम्स और दूसरा है एलोसोम। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो ऑटोसोम्स होते हैं ये कहीं भी Sex Determination में भाग नहीं लेते हैं, यानी कि इन क्रोमोसोम का कहीं भी सेक्स के डिटर्मिनेशन में कोई योगदान नहीं होता। तो जैसे अगर हम बात करें मानव के केस में, तो मानव के केस में आपको 44 यानी कि 22 जोड़े ऑटोसोम्स देखने को मिलेंगे। तो ये जो ऑटोसोम्स होते हैं इनमें जीन कंटेन होते हैं सोमैटिक कैरेक्टर के लिए, यानी कि ऑटोसोम जो होते हैं वो सोमैटिक कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं। वही हम बात करें क्रोमोसोम के सेकेंड टाइप की, जो कि है एलोसोम्स, जिसे हम सेक्स क्रोमोसोम या फिर हेट्रोसोम्स भी कहते हैं। तो यही क्रोमोसोम होता है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है Sex Determination के लिए, और इसी के थ्रू हम डिटरमाइन करते हैं कि उसकी आने वाली जनरेशन मेल होगी या फिर फीमेल होगी। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें मानव के केस में, तो जो फीमेल है वो होती है एक्स एक्स और जो मेल होता है वो होता है एक्स वाई। तो एक्स और वाई ये दोनों क्या है, एलोसोम्स है, या फिर हम कह सकते हैं सेक्स क्रोमोसोम है। तो यदि हम क्रोमोसोमल Sex Determination को देखें तो इसमें टू मेजर सिस्टम होते हैं सेक्स को डिटरमाइन करने का। पहला है हेट्रोगैमेटिक मेल और सेकंड है हेट्रोगैमेटिक फीमेल। तो यदि हम बात करें हेट्रोगैमेटिक मेल की, तो जो मेल होते हैं इस केस में दो तरह के गैमेट प्रोड्यूस करते हैं, या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि the male have two different type of allosomes, यानी कि इस केस में मेल के पास दो तरह के सेक्स क्रोमोसोम यानी कि एलोसोम्स होते हैं, एक्स एंड वाई। और वहीं इस केस में जो फीमेल होती हैं वो आइडेंटिकल क्रोमोसोम रखती हैं, यानी कि इनका जो सेक्स क्रोमोसोम होता है दोनों एक ही जैसा होता है और दोनों क्रोमोसोम होते हैं एक्स एक्स। इसलिए इस केस में जो फीमेल होती है वो होमोगैमेटिक होती है। अब यदि हम हेट्रोगैमेटिक मेल के टाइप्स की बात करें तो ये भी टू टाइप के होते हैं। पहला है X X X Y type, इसमें जो एक्स एक्स है वो फीमेल है और एक्स वाई मेल है, क्योंकि मैंने बताया है कि मेल क्या होते हैं, हेट्रोगैमेटिक होते हैं, तो मेल इसमें होंगे एक्स वाई। वहीं सेकंड टाइप है X X X not type, यानी कि जो फीमेल होगी वो होगी एक्स एक्स होमोगैमेटिक और जो मेल होगा वो होगा एक्स नॉट टाइप. तो आइए इन दोनों के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो मेल हेट्रोगैमेटिक का पहला टाइप लेते हैं X X X Y type. तो इस केस में जो फीमेल होगी वो एक्स एक्स क्रोमोसोम रखेगी और जो मेल होगा वो रखेगा एक्स वाई टाइप। और इस तरह का जो क्रोमोसोम है आपको मानव के केस में देखने को मिलेगा। Male and female have same number of chromosome, इसमें मेल और फीमेल दोनों के पास क्रोमोसोम नंबर सेम होता है, यानी कि दोनों के पास छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिसमें जो 44 क्रोमोसोम है वो मेल और फीमेल में सेम होता है, जिसे हम बोलते हैं ऑटोसोम्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 44 लिखा हुआ है दोनों के केस में। बस डिफरेंस होता है यहाँ पर सेक्स क्रोमोसोम की, तो मेल में एक्स वाई क्रोमोसोम पाया जाता है जबकि फीमेल के केस में एक्स एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो होता क्या है कि जो मेल होता है वो 50% एक्स क्रोमोसोम वाले स्पर्म प्रोड्यूस करता है और 50% वाई क्रोमोसोम वाले स्पर्म प्रोड्यूस करता है। परंतु अगर हम देखें फीमेल के केस में, तो फीमेल के केस में 100% आपको केवल एक्स क्रोमोसोम वाले ही ओवा दिखाई देंगे। अब यदि मेल का एक्स क्रोमोसोम फीमेल के एक्स क्रोमोसोम से फ्यूज़ होता है तो आपको मिलता है फीमेल, यानी कि बेबी गर्ल होगी। अब यदि फीमेल का जो एक्स क्रोमोसोम है मेल के वाई क्रोमोसोम से फ्यूज़ होता है तो उस केस में आपको मिलेगा मेल, यानी कि बेबी बॉय। तो ये था X X X Y type sex determination जो कि आपको मानव के केस यानी कि ह्यूमन केस में और ड्रोसोफिला के केस में देखने को मिलता है। आइए नेक्स्ट हम देखते हैं मेल हेट्रोगैमेटिक का दूसरा टाइप जो कि है एक्स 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 नॉट या फिर कह सकते हैं एक्स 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 ओ टाइप। तो इस तरह का जो Sex Determination है वो सबसे पहले मैकलंग ने ग्रास हॉपर में खोजा था। तो इसमें होता क्या है कि जो फीमेल है वो एक्स एक्स टाइप की होती है और जो मेल होता है वो एक्स नॉट टाइप का होता है। तो इस केस में होता क्या है कि जो मेल होता है इसके पास केवल एक सिंगल सेक्स क्रोमोसोम होता है और वो अनपेयर्ड होता है, यानी कि अनपेयर्ड एक्स क्रोमोसोम होता है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स नॉट. तो इस कारण होता क्या है कि इस केस में जो मेल होता है वो डिसिमिलर गैमेट प्रोड्यूस करता है, यानी कि दो अलग-अलग तरह के गैमेट प्रोड्यूस करता है, और जो फीमेल होती है वो केवल एक तरह के गैमेट प्रोड्यूस करती है जिसके पास एक्स क्रोमोसोम होते हैं। तो मेल जो होता है 50% स्पर्म प्रोड्यूस करता है जो कि एक्स क्रोमोसोम के साथ होता है, और बाकी जो 50% स्पर्म होते हैं जिसमें एक्स क्रोमोसोम नहीं पाया जाता, जैसा कि आप राइट साइड फिगर में देख सकते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो मेल होता है वो दो तरह के गैमेट बनाता है, एक इवन होता है और दूसरा होता है ऑड। इवन वाले में ऑटोसोम्स और एक्स क्रोमोसोम पाए जाते हैं, ठीक है, जबकि जो ऑड होता है उसमें केवल ऑटोसोम्स पाया जाता है, एक्स क्रोमोसोम नहीं पाया जाता। तो यहाँ पर आप मेल ग्रास हॉपर के कैरियोटाइप को देख सकते हैं, ए ए ऑटोसोम्स है और एक्स नॉट इसका सेक्स क्रोमोसोम है। तो यहाँ पर ओ का मतलब है यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर मैं नॉट बोल रहा हूँ, कहीं कहीं आप ओ भी बोल सकते हैं, तो दोनों सही है, आपको जैसा लगे आप एक्स नॉट बोलिए या फिर एक्स ओ बोलिए। अब यदि आप फीमेल के कैरियोटाइप को देखें तो फीमेल में आपको ऑटोसोम्स देखने को मिलेंगे और जो सेक्स क्रोमोसोम होगा वो दोनों एक्स एक्स होंगे। तो इस वजह से यहाँ पर जो फीमेल होगा वो 100% एक्स क्रोमोसोम वाले ओवा प्रोड्यूस करेगा, लेकिन अगर हम मेल की बात करें तो 50% जो होंगे वो एक्स क्रोमोसोम रखेंगे और जो 50% होंगे उसमें एक्स क्रोमोसोम नहीं पाया जाएगा। तो इसमें आपको केवल ऑटोसोम्स ही देखने को मिलेंगे। अब देखते हैं कि फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या होगा। तो अगर ये वाला जो स्पर्म है ये इस वाले ओवा से फ्यूज़ होता है तो यहाँ पर बनेगा आपका एक्स एक्स, यानी कि इसका एक्स और इसका एक्स मिला तो यहाँ पर क्या मिलेंगे, फीमेल ग्रास हॉपर मिलेंगे। अब यदि मेल का ये वाला क्रोमोसोम जिसके पास एक्स क्रोमोसोम नहीं है, केवल ऑटोसोम्स है, वह फीमेल के एक्स वाले से फ्यूज़ होगा तो यहाँ पर आपको मिलेगा एक्स और ओ या फिर एक्स नॉट. तो यहाँ पर मेल ग्रास हॉपर प्रोड्यूस होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो Sex Determination हो रहा है वो फर्टिलाइजेशन के टाइम पर ही डिटरमाइन हो रहा है। तो दोस्तों अभी हमने मेल हेट्रोगैमेटिक के टू टाइप्स देखे, एक्स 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 नॉट और एक्स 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 वाई टाइप। बाकी बचे हुए जो फीमेल हेट्रोगैमेटिक है उसको हम आने वाले वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे, यानी कि इस वीडियो के सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आपको ये वाला पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।